दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि GST Portal पे जब मैंने अपना Electronic Cash Ledger का रिफ़ंड के लिए मैंने अप्लाई किया था, तो रिफ़ंड के लिए मैंने अप्लाई किया था तो वो प्रोसेस मैंने आपके साथ में शेयर किया था। यानी कि मैंने अपने चैनल पे जो है जब मैं इसका प्रोसेस अप्लाई कर रहा था तो उसकी मैंने एक वीडियो अपने चैनल पे अपलोड की थी और उसी का अपडेट मैं मैंने आपको जो है टाइम टू टाइम अपनी इन वीडियोस के अंदर दिया है। और अब ये इसका जो फाइनल अपडेट है वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर दूंगा। फाइनल अपडेट से मतलब ये होता है कि मेरा जो Electronic Cash Ledger का जो रिफ़ंड का अमाउंट था वो कि ट्वेल्व थाउजेंड था, बारह हज़ार का मैंने रिफ़ंड के लिए अप्लाई किया था और उसकी मैंने वीडियो भी बनाई थी और उस वीडियो को मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मैंने वीडियो जो है यहाँ पे पब्लिश की थी। पब्लिश का मतलब जब मैं इसको अप्लाई कर रहा था तो ये वीडियो मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैंने इस वीडियो को जो पब्लिश किया था, यानी कि अप्रॉक्स दो महीने, यानी कि जो है ये, ये मेरी वीडियो थी और इसी के अंदर आप देखेंगे इसको दो महीने पहले जबकि मैं इसको लाइव में प्रोसेस कर रहा था तो उसी टाइम मैंने इसको जो है कंप्लीट आपके इसमें जो वीडियो क्रिएट की थी, क्रिएट करने के साथ ही मैंने इसको प्रोसेस में किया था। तो तब से लेके अब तक यानी अप्रॉक्स इस जो GST Portal पे Electronic Cash Ledger का जो होता है यानी अमाउंट सेंशन करने में जो टाइम लगता है अप्रॉक्स मेरे इस केस में तो दो महीने से भी ऊपर का इसमें टाइम लगा है। तो अब ये जो फाइनल है, क्योंकि मुझे GST Portal से जो है इसका रिफंड का रेफरेंस नंबर भी मिल चुका है और अब एक फाइनल स्टेप जो पेंडिंग है यानी कि मेरे अकाउंट के अंदर उसको क्रेडिट होना है, जो कि एक से दो दिन के अंदर अमाउंट मेरे Bank Account के अंदर क्रेडिट हो जाएगा। तो उसी की सारी अपडेट मैं आपको इसके अंदर दूंगा। तो यहाँ पे भी मैंने जीएसटी का अपना पोर्टल है वो लॉगिन किया हुआ है और इसके अंदर आपको अपनी जो रिफंड का आपने उसमें अप्लाई किया था उसी की कंप्लीट डिटेल अगर चेक करनी होती है तो आपको सर्विसेज पे क्लिक करना होता है और सर्विसेज के अंदर यहाँ पे होता है यूज़र सर्विस और यूज़र सर्विस के अंदर होता है माई एप्लीकेशंस। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको वो एप्लीकेशन का टाइप सेलेक्ट करना होता है कि आपने किसके लिए अप्लाई किया था। मैंने रिफंड के लिए अप्लाई किया था तो यहाँ पर मैं रिफंड सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से वो डेट सेलेक्ट करूँगा। मैंने अप्रैल मंथ के अंदर जो है उसको फाइल किया था 26 अप्रैल को, तो मैंने जैसे 20 अप्रैल सेलेक्ट किया है और इसके बाद यहाँ पे मैं आज की जो डेट है वो सेलेक्ट कर लेता हूँ और मैंने करता हूँ सर्च। तो इसमें आप देखेंगे कि यहाँ पे ए आर एन नंबर दिया गया है, यहाँ पे फॉर्म नंबर दिया गया है कि G S T है R F D zero one form होता है और यहाँ पे रिफ़ंड के लिए है। और रिफ़ंड के लिए मैंने जो फाइलिंग किया था वो था यहाँ पे छब्बीस चार दो हज़ार तेईस, यानी कि 26 अप्रैल को मैंने इसमें अप्लाई किया था। और स्टेटस आप यहाँ पे देखेंगे कि रिफ़ंड सेंशन, यानी कि मेरा जो रिफ़ंड है वो सेंशन हो चुका है।
अब इसी की डिटेल मैं आपको दिखा देता हूँ। जब मैं ए आर एन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जब मैंने इसको एप्लीकेशन के लिए अप्लाई किया था तो वो अप्लाई की डेट आ जाती है और इसी के अंदर यहाँ पे जब एक्शन पे मैं क्लिक करता हूँ, यानी कि ये डाउनलोड फॉर्म अगर मैं आपको दिखा देता हूँ, पहली स्टेप जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये जीएसटी का जो फॉर्म होता है जो मैं दिखा देता हूँ, यानी कि इसको ये एक स्टेप जो होती है डाउनलोड होती है कि ये मैंने अपना जीएसटी के लिए ये GST R F D zero one form होता है, पहली स्टेप। यानी कि जब भी आप कभी भी अपना Electronic Cash Ledger के बैलेंस के लिए अगर अप्लाई करते हैं तो ये फॉर्म जनरेट हो जाता है और इसके अंदर आप देखेंगे कि टोटल आपका अमाउंट जो है शो हो जाता है यहाँ पे इंटीग्रेटेड टेस्ट यानी बारह हज़ार। तो ये इसमें इस तरह से होता है और ये नीचे मेरे बैंक की डिटेल होती है, ठीक है। तो ये हो गया पहली स्टेप। अब सेकंड स्टेप के बाद में क्या होता है, जब मैंने रिफंड के लिए अप्लाई किया तो मेरे पास जो होता है नोटिस मुझे रिसीव होता है। अब नोटिस के अंदर आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे रेफरेंस नंबर होता है, डेट के साथ ही मैंने एक और इसी के साथ एक्नॉलेजमेंट की जो स्लिप होती है वो भी मैं दिखा देता हूँ। तो जब आप इस पर क्लिक करते हैं डाउनलोड पे तो एक पीडीएफ जो फाइल है वो डाउनलोड होती है और इसी की एक्नॉलेजमेंट स्लिप होती है कि यानी आपने जो अपना रिफंड के लिए अप्लाई किया है तो इसके अंदर उसका सारा रेफरेंस नंबर होता है, आपकी कंप्लीट डिटेल होती है। तो इसकी भी मैं फॉर्मेट आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे कुछ इसकी इस तरह से फॉर्मेट होती है, जो कि ये फॉर्म होता है G S T R F D zero two. पहला फॉर्म था आपका जैसे अप्लाई करते हैं। सेकंड नंबर का ये फॉर्म जनरेट हो जाता है, इसके अंदर भी आपकी डिटेल होती है कि आपने जो अप्लाई किया है और इसी के अंदर आपका जो सेंट्रल जुडिक्शन जो होता है आपका कौन सा है वो सारी डिटेल आपके इसके अंदर आ जाती है। तो ये इसमें हो गया सेकंड स्टेप। फिर इसके बाद में जो एक और नोटिस मुझे मिलता है, उस नोटिस का भी मैं फॉर्मेट आपको दिखा देता हूँ, जो कि आपको पर्सनल हायरिंग के लिए जो है जीएसटी के ऑफिस में आपको बुलाया जाता है और बुलाने के केस में भी वो उसमें आपको ये एक्सप्लेन करना होता है कि आप जो अपना Electronic Cash Ledger के लिए इसमें आपने रिफंड के लिए अप्लाई किया है उसकी वजह क्या है। तो ये इस तरह से यहाँ पे आप देखेंगे ये R F D zero eight form होता है और इसके अंदर भी आपकी पूरी कंप्लीट डिटेल आती है और यहाँ पे भी अमाउंट आपका यहाँ पे पूरा का पूरा शो करता है। तो इस तरह से ही काफ़ी इसमें फॉर्म होते हैं जो कि इसमें टाइम टू टाइम आपको इसमें अपडेट देनी होती है। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जब मेरी इसमें पर्सनल हायरिंग होनी थी, यानी कि पंद्रह छः तक मुझे इसमें जीएसटी के ऑफिस में मुझे जाना था, लेकिन मेरी अपनी हेल्थ के इश्यूज़ के चलते मैं वहाँ पे जा नहीं पाया। और इसके बाद मैंने अपना GST Portal पे यानी कि 16 तारीख को, 16 जून को मैंने इसमें अपना रिप्लाई दिया था और रिप्लाई मैंने क्या दिया था वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर होता है रिप्लाई और अंडरटेकिंग। अब यहाँ पे मैंने जो अपना रिप्लाई दिया था पंद्रह छः को मुझे जाना था पर्सनल हायरिंग के लिए और वहाँ पे मुझे अपनी डिटेल्स को शेयर करना था। तो इसमें भी एक फॉर्म जो होता है डॉक्यूमेंट, मैं वो भी दिखा देता हूँ कि उसकी क्या फॉर्मेट होती है। और इसके अंदर जब आपको कोई नोटिस अगर इशू होता है तो वहाँ पे आपको पर्सनल हायरिंग के लिए बुलाया जाता है और बुलाने पर आपको अपनी वजह एक्सप्लेन करनी होती है, तो वो चीज़ उसके बाद ही आपका जो अमाउंट सेंशन होता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये भी पूरा एक्नॉलेजमेंट है R F D zero nine जो हुआ था इसके अंदर। और इसी के अंदर मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने जो रिप्लाई दिया था, यानी कि जब मैं पर्सनल हायरिंग के लिए मैं वहाँ पे जा नहीं पाया, तो मैंने अपना जो रिप्लाई दिया था, यहाँ पर आप देखेंगे कि मैंने कुछ लाइन यहाँ पे लिखी थी कि I am online seller, ठीक है, मैं एक ऑनलाइन सेलर हूँ और I have sell product through online platform such as Amazon, Flipkart, Meesho and इत्यादि। इसके अलावा और भी मेरे प्लेटफॉर्म है, जैसे मेरा अपना खुद का स्टोर है SS Digital India, इसके अलावा शॉपक्लूज पे हो गया, जियो मार्ट पे हो गया, तो काफ़ी ऐसे और भी दूसरे प्लेटफॉर्म हैं। तो उनमें जो होता है टी सी एस एक परसेंट मेरे को इसमें से डिडक्ट किया जाता है, जो कि अमाउंट, उसी अमाउंट को मैंने रिफंड के लिए अप्लाई किया है, यानी कि electronic cash credit ledger balance बारह हज़ार। केवल मैंने ये लाइन लिखी थी कि मैं अपने जो है ऑनलाइन सेलर हूँ और ऑनलाइन सेल अपने अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे अपने प्रोडक्ट को सेल करता हूँ, और सेल करने के साथ ही जब कस्टमर को सक्सेसफुली डिलीवर्ड हो जाते हैं तो उनमें एक परसेंट का जो टी सी एस डिडक्ट किया जाता है, उसी अमाउंट को मैंने यहाँ पे रिफंड के लिए अप्लाई किया है। तो इसके बाद जब ये मैंने रिप्लाई किया, रिप्लाई के बाद में ऑर्डर का स्टेटस मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि मेरा जो रिफंड है वो सेंशन हो चुका है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ पेमेंट ऑर्डर की अगर डिटेल की बात करता हूँ तो जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पेमेंट की डिटेल है। डिटेल से मतलब होता है कि आपका रेफरेंस नंबर जो होता है, यानी आपका जो अमाउंट सेंशन हुआ है उसमें रेफरेंस नंबर या जो भी आपका इसमें एक्नॉलेजमेंट नंबर होता है वो आपको इस पीडीएफ फाइल के अंदर देखने को मिलता है। तो इस पीडीएफ फाइल की फॉर्मेट भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें भी इस तरह से जो होता है कि रिफंड सेंशन ऑर्डर नंबर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है और नीचे आप देखेंगे कि पूरा टोटल अमाउंट की डिटेल हो जाती है और यहाँ पे मेरे बैंक की डिटेल है। तो इस तरह से करके ये मेरा फाइनल जो अपडेट था मैंने आपको इसके अंदर दिया है। और इसी के साथ डॉक्यूमेंट्स अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग, यानी कि जब भी आप Electronic Cash Credit Ledger के लिए अप्लाई करते हैं तो काफ़ी सारे, यानी कुछ ऐसी स्टेप्स होती है जिसमें कि दो से तीन महीने का टाइम लगता है और दो से तीन महीने के बाद ही आपका जो है रिफंड सेंशन होता है। अगर इस बीच आपका जो भी होता है, अगर कोई पोर्टल पे या इसके जो इंटरनल टीम होती है जीएसटी के ऑफिसर्स अगर इसको चेक करते हैं पोर्टल पे, अगर किसी भी तरह का कोई भी फॉल्ट अगर आपके इसमें पाया जाता है तो आपका अमाउंट जो है वो सेंशन नहीं होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये फाइनल मेरी स्टेप्स होती है। तो ये सारे के सारे मैंने फॉर्मेट्स आपको दिखा दिए। तो इस तरह से जो है काफ़ी फॉर्म इसमें वन बाय वन करके जो स्टेप्स होती हैं उनके फॉर्म जनरेट होते हैं। और जनरेट होने के बाद अब आपको मैं अपनी ऑडिट हिस्ट्री अगर दिखाता हूँ यहाँ पे, तो इसमें आप देखेंगे पूरी की पूरी सारी स्टेप्स इसके अंदर दी गई है कि यानी सीरियल नंबर वन से लेके सिक्स तक, यानी छः स्टेप इसमें मेरी टोटल जो है सेंशन होने में लगी। और यहाँ पे 26 अप्रैल को मैंने रिफंड के लिए अप्लाई किया था। और इसके बाद में आप देखेंगे डेट बाय डेट, यानी 26 तारीख को इसमें जीएसटी R F D zero two application था, उसका रेफरेंस नंबर यहाँ पे दिया गया है। और देने के साथ ही टाइम टू टाइम जब मैंने इसका जो है रिप्लाई किया, यानी कि मैंने टाइम टू टाइम यानी मेरे को पंद्रह जून को जो है वहाँ पे हायरिंग के लिए जाना था, लेकिन मैं जा नहीं पाया तो मैंने इसका जो रिप्लाई दिया था, रिप्लाई मैं आपको दिखा चुका हूँ कि मैंने क्या रिप्लाई उसमें सबमिट किया था। और इसके बाद में तीस छः को आप देखेंगे, यानी आज की जो डेट है, तीस जून की आज की डेट है, और आज ही मेरा ये रिफ़ंड जो है फाइनल हो चुका है। फाइनल का मतलब होता है कि ये मेरे को सेंशन हो चुका है। और होने के साथ ही ये देखेंगे पे जो यार लास्ट का जो होता है पेमेंट ऑर्डर इशूड, यानी कि मेरे को जो है GST R F D zero five, यानी कि ये फाइनल स्टेप होती है, यानी कि मेरे को जो है जीएसटी के जो पोर्टल है, पोर्टल की तरफ से मेरे को इसका अमाउंट जो है सेंशन हो चुका है। अब किसी भी तरह की कोई भी किंतु परंतु नहीं है। ये मेरा अमाउंट जितना मैंने दिया था बारह हज़ार का जो है मेरे Bank Account के अंदर क्रेडिट हो जाएगा। तो ये तो होगी इसकी फाइनल स्टेप। अब मैं आपको और भी इसका ट्रिक का एक प्रोसेस है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये ए आर एन नंबर है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। और कॉपी करने के साथ ही अब मैं वापस जाता हूँ यहाँ पे सर्विसेज, और सर्विसेज के अंदर यहाँ पे होता है रिफंड, और रिफंड के अंदर होता है ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस। जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे जो ए आर एन नंबर मैंने अभी कॉपी किया है वो ए आर एन नंबर ही मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगा। तो मैं यहाँ पे रिफंड यहाँ पे सेलेक्ट किया, ए आर एन नंबर है वो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे मैं करता हूँ सर्च। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि सारी की सारी स्टेप्स, सबसे पहली जो स्टेप होती है, जब भी आप, मैंने आपको फॉर्म दिखाए थे, फॉर्म के अंदर अलग-अलग जो टाइप के फॉर्म आपने देखे थे उसके अंदर R F D zero one जब भी आप रिफंड के लिए अप्लाई करते हैं, और सेकंड प्रोसेस इसके अंदर होता है एक्नॉलेजमेंट के अंदर R F D zero two, वो प्रोसेस मेरी कंप्लीट हो गई है। थर्ड नंबर के जो इसमें होता है R F D zero six, ये भी होता है रिफंड जब आपका सेंशन हो जाता है तो इस केस में ये पूरा यहाँ पे इस तरह से जो ग्रीन टिक हो जाता है। और इसके बाद में पेमेंट भी जब आपका इशू हो जाता है तो यहाँ पे पेमेंट ऑर्डर इशूड इस तरह से हो जाता है। अब केवल एक स्टेप रहती है, यानी कि डिस्ट्रीब्यूट जो होना है कि मेरे अकाउंट के अंदर, जो कि विद इन 24 आवर्स के अंदर या कभी भी या कल या परसों के अंदर ये अमाउंट मेरे Bank Account के अंदर जो है वो क्रेडिट हो जाएगा। तो ये दोस्तों जीएसटी जो पोर्टल पे मैंने आपको दिखाया कि इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट कैश लेजर का जो बैलेंस होता है उसको ट्रांसफ़र होने में अप्रॉक्स आप मान के चलिए दो से ढाई महीने का जो टाइम लगता है। और ये इसकी फाइनल अपडेट है, यानी कि इसके बाद मैं इससे रिलेटेड जो भी वीडियोस होगी वो नहीं बनाऊंगा, क्योंकि ये सारी की सारी एक फाइनल लास्ट स्टेप है। अब मेरा यहाँ पे सारी कंप्लीट हो चुकी है, क्योंकि अब किसी भी तरह का कोई भी इसके अंदर इश्यू नहीं है। ये पेमेंट मुझे हंड्रेड एंड वन परसेंट मेरे Bank Account के अंदर क्रेडिट होगा। तो दोस्तों ये चीज़ होती है कि आपको जब भी अपना इलेक्ट्रॉनिक कैश क्रेडिट लेजर बैलेंस के लिए अगर जब अप्लाई करते हैं तो उसमें आपको दो से ढाई महीने का टाइम लगता है। और इसी का ये प्रोसेस मैंने आपको बताया था कि किस तरह से आप उसके लिए अप्लाई करेंगे और अप्लाई करने के साथ ही मैंने आपको सारे इसके फॉर्मेट्स भी दिखा दिए और दिखाने के साथ ही जो टाइम लगता है वो भी मैंने आपको इसके अंदर दिखा दिया। तो ये एक सिंपल सी जो प्रोसेस होता है, सिंपल तो मैं इसको क्या कहूँ कि काफ़ी लंबा प्रोसेस होता है, यानी एक छोटा सा अमाउंट अगर आप इसमें भी अगर रिफंड लेना चाहते हैं तो इसके लिए भी आपको सारी स्टेप्स जो होती है वो फॉलो करनी होती है और फॉलो करने के साथ ही आपको टाइम टू टाइम उसका रिप्लाई भी देना होता है। तो अगर आपका रिप्लाई इस तरह से होता है कि उनको अगर सेटिस्फाइज हो जाते हैं जीएसटी के जो ऑफिसर्स होते हैं तो इसी के बाद में ये सेंसन हो जाता है। और अगर आपके GST Portal पे या आपने जीएसटी अगर अपना टाइम टू टाइम सबमिट नहीं करते हैं तो उस केस में आपका ये सेंसन रुक भी सकता है। तो ये कुछ ऐसी डिटेल्स थी जो दोस्तों मैंने आपके साथ में शेयर की। वीडियो अगर आपको पसंद आए दोस्तों तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।